हेलो ZIDDI VIDYARTHIS, तो हम यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं इंडियन Pre-History से और ये प्रीलिम्स के लिए स्पेसिफिकली सीरीज़ है और इसमें एक एक करके सारे सब्जेक्ट्स हम देखते जाएंगे, starting with history and then उसके बाद बाकी के सब्जेक्ट्स होंगे। सबकी एक इंडिविजुअल जो है वो इंडिविजुअल प्लेलिस्ट जो है आपको इस चैनल पर मिल जाएगी हर सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो one by one we will go through it. तो अभी history प्लस करंट अफेयर्स से स्टार्ट करने वाले हैं। करंट अफेयर्स का अलग एक आपका प्लेलिस्ट है और यहाँ पर history का अलग प्लेलिस्ट है। यहाँ पर Pre-History जब स्टार्ट कर रहे हैं तो what we are going to see is Paleolithic period, Mesolithic period, Neolithic period and Chalcolithic period, ठीक है। तो ये चार पीरियड हम देखेंगे। इसके इमीडिएटली बाद हम Indus valley civilization next chapter पे जाएंगे, नेक्स्ट टॉपिक पे जाएंगे। उसके साथ में इंडस वैली के बाद जो है वैदिक एज देखेंगे और महाजनपद वाला देखेंगे। इनसे क्वेश्चंस कई बार एक आध क्वेश्चन आ जाता है, तो इसलिए ज़रूरी है कि हम सारी चीज़ें देखें। यहाँ पर जो भी कवरेज है वो सारा का सारा NCERT प्लस जो अदर standard books हैं जो पढ़ी जाती हैं तो उन सब का कवरेज यहाँ पर किया गया है। तो so that all the statement based questions तो वो हम मिस ना करें। जो history में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं जिनको ट्रेस करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, तो जो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं अलॉन्ग विद फैक्चुअल क्वेश्चंस, तो वो दोनों के दोनों ही हम जो है इस नोटबुक के माध्यम से लर्न कर पाएंगे, ठीक है। पहला जो है Paleolithic एज को हम लोग देखते हैं यहाँ पर, जो कि प्लीस्टोसीन पीरियड को बिलोंग करती है। Paleolithic पीरियड कब स्टार्ट हुआ, तो it is around like 25 lakh years ago, 2.5 million years ago till 8000 BC, ठीक है। 8000 बीसी के बाद जो है Mesolithic स्टार्ट हो जाता है आपका। तो यहाँ पर जो है Paleolithic पीरियड 8000 बीसी तक जाता है। उसकी कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स देख लेते हैं। पहला चीज़ ओल्ड स्टोन एज इसको बोलते हैं। सेकेंडली ये प्लीस्टोसीन पीरियड में ही डेवलप हुआ था, प्लीस्टोसीन पीरियड के आइस एज में, और वो अराउंड 10,000 बीसी तक आइस एज चली है आपकी, ठीक है। उसके बाद जो है होलोसीन पीरियड आपका स्टार्ट हो जाता है और होलोसीन पीरियड में आपका Mesolithic बिलोंग करता है plus Neolithic and right now जो एंथ्रोपोसीन पीरियड चल रहा है, जिसको हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी या भी क्लाइमेट चेंज वाला पीरियड बोलते हैं, वो होलोसीन के बाद भी है, लेकिन उसको साइंटिस्ट्स ने अभी डिक्लेयर किया है, ठीक है। लेकिन आ, अगर हम हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हम जनरली प्लीस्टोसीन और होलोसीन को देखते हैं। Paleolithic पीरियड में लोग कैसे हुआ करते थे, फूड गैदरर्स थे। अब इंपॉर्टेंट थिंग is कि इनको क्वार्ट्जाइट मैन बोलते हैं, ठीक है। क्वार्ट्जाइट मैन जो उस समय के लोग थे उनको क्वार्ट्जाइट मैन बोलते हैं, बिकॉज वो जो स्टोन टूल्स यूज़ किया करते थे वो क्वार्ट्जाइट का बना हुआ करता था, ठीक है। आप history में ऐसे बहुत सारे स्टोन्स के बारे में पढ़ते हैं, ज्योग्राफी में पढ़ते हैं, तो उसीलिए इनका नाम क्वार्ट्जाइट मैन पड़ गया। ये अनपॉलिश्ड टूल्स हुआ करते थे। अनपॉलिश्ड किस सेंस में, इसका रिफाइंड वर्जन जो था।
वो आता है Mesolithic पीरियड में, और उसके बाद Neolithic में पूरा ही पॉलिश्ड हो गया था, ठीक है। तो इसलिए उनके टूल्स जो थे वो प्रिमिटिव टूल्स थे। और ये मैं आपको अभी दिखा भी देता हूँ यहाँ पर कि किस तरीके से ये आपका जो है ये पूरा का पूरा Paleolithic है, ठीक है। Paleolithic देख रहे हैं आप, पॉलिश्ड नहीं है, बड़े साइज में है और जनरली बहुत रिफाइनमेंट इनमें देखने को नहीं मिल रहा है कंपेयर टू यहाँ पर ये Mesolithic है आपका पीरियड एंड ये आपका Neolithic टूल्स हैं, ठीक है। तो इसको भी, ये टूल्स को भी हम, टूल टेक्नोलॉजी को भी वन बाई वन देखेंगे, लेकिन शुरुआत हम इसी से करते हैं कि Paleolithic ऐसा दिखता है, so that have you have a picture in your mind. क्योंकि जब क्वेश्चन सॉल्व करना होता है ना तो हमें थोड़ा सा एक आइडिया, अगर पिक्टोग्राफिक मेमोरी है तो उससे क्लैरिटी आ जाती है। तो this is about Paleolithic tools. अब टूल्स थे कौन कौन से, अगर मैं उनकी बात करूँ यहाँ पर, तो टूल्स में आपके हैंड एक्स थे। हैंड एक्स का क्या मतलब होता है? हाथ की कुल्हाड़ी। तो एक्स मतलब कुल्हाड़ी, तो हैंड एक्स मतलब जो हाथ से ही यूज़ करे। आज की डेट में कुल्हाड़ी में आप देखते होंगे कि एक शाफ्ट होता है, एक हत्ता होता है, लेकिन उस टाइम जनरली जो है वो सिर्फ हैंड एक्स हुआ करता था। उसी तरीके से जो अदर टूल्स हैं वो क्लीवर्स हैं, चॉपर्स हैं, फ्लेक्स हैं, बरिन्स हैं। तो जनरली ये टर्म जो सुनते हो आप, ये एक तरीके के टूल्स हैं जो कि Paleolithic पीरियड में प्रिमिटिव मैन यूज़ किया करते थे, यानी कि क्वार्ट्जाइट मैन यूज़ करते थे। अब ये टूल्स इंडिया में कहाँ कहाँ मिलते हैं, ये साइट्स इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। पहली क्या है, सोहान वैली, जिसको सोहन रिवर वैली भी बोला जाता है। इसके बाद दूसरा साइट जो है आपका ये हिरन वैली है, कहाँ पर, गुजरात में। थर्ड जो है ये बेलान वैली है आपका, बेलान वैली यूपी में, ठीक है। और उसके बाद एक संघाओ केव है, ये पेशावर पाकिस्तान के पास है। ये सब NCERT से पिक किया हुआ है टर्म्स, तो ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आप इसको भी लर्न करें। पालावरम हैंड एक्स, ठीक है, पालावरम हैंड एक्स जो है ये इसको पहला Paleolithic टूल आ, बोलते हैं जो कि इंडिया में मिला, ठीक है। पालावरम जो है ये साउथ इंडिया, तमिलनाडु की एक जगह का नाम है, तो पालावरम हैंड एक्स उसको ही बोलते हैं। The axes found in India are more or less similar to those of Western Asia, Europe and Africa. तो ये क्या दिखाता है, एक तरीके से जो डेवलपमेंट है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट है, वो हर जगह पर कॉमन लेवल पे, सिमिलर लेवल पे हो रही थी, ठीक है। इसलिए एक्सेस जो है वो भी हर जगह पे सिमिलर देखने को मिल रही है। Paleolithic पीरियड में आपका क्लाइमेट कैसा था, लेस ह्यूमिड क्लाइमेट था। अब इसमें एक चीज़ और जानिए कि इस इंडस्ट्री को नेवासन इंडस्ट्री भी बोलते हैं, ठीक है। तो कल को क्वार्ट्जाइट मैन पे क्वेश्चन आ जाए या आपका नेवासन इंडस्ट्री पे आ जाए, तो उन दोनों ही सूरतों में ये Paleolithic पीरियड को बिलोंग करता है। नेवासा साइट कहाँ पे है, महाराष्ट्र में लोकेटेड है। फायर के क्या एविडेंसेस मिलते हैं, ये आपका यूपीएससी में जनरली इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं कि कब पहली बार फायर जो है वो कौन से पीरियड में यूज़ किया गया, ठीक है। तो एविडेंस ये मिलते हैं कि Paleolithic पीरियड में फायर का यूज़ किया गया था। फिर होमोसेपियंस जो हैं, यानी कि हम और आप आज की जनरेशन के जो ह्यूमंस हैं वो भी जो है लेट और अपर Paleolithic, दोनों सेम टर्म है, लेट और अपर Paleolithic. इस टाइम पीरियड में होमोसेपियंस का एवोल्यूशन और एमरजेंस हुआ था।
ये लेट और अपर Paleolithic इसको बिलोंग करता है 40,000 years BC to 10,000 years BC, यानी कि जो सबसे लेटेस्ट Paleolithic स्टेज है वो लेट Paleolithic है। Hope this is clear to you. अभी इसको थोड़ा सा मैप के थ्रू भी समझते हैं हम लोग। The lower Paleolithic has two cultural traditions, एक सोवानियन पेबल टूल ट्रेडिशन है, दूसरा peninsular Indian hand axe cleaver tradition है, ठीक है। तो जनरली ये जो यूसेज है ये टूल के बेसिस पे होता है, किस तरीके का टूल वो लोग यूज़ करते थे, तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके से। पेबल क्या होता है? पेबल जब आप पानी में देखते हैं तो वो जो छोटे-छोटे से आपके जो टुकड़े होते हैं स्टोन्स के, उनको पेबल बोलते हैं। तो उनको ही जब धारदार बना दिया जाता था, थोड़ा सा ऐसा नुकीला बना दिया जाता था, तो उनको ही पेबल टूल बोल दिया जाता था, ठीक है। तो वो लोअर Paleolithic में इसको कल्चरल ट्रेडिशन इस तरीके से डिफाइन किया गया। ये तीन फेजेस में है Paleolithic एज आपकी, ये lower Paleolithic, middle Paleolithic, upper Paleolithic, right. अब इनके सिंबल्स देखिए, ये बने हुए हैं यहाँ पर, यहाँ पर ये, आ, ये सिंबल्स हैं आपके, ठीक है। सो, इस तरीके से हम देख पाएंगे कि यहाँ पर ये आपकी भीमबेटका की साइट है, ये रायसेन साइट है, ये हथनौरा फॉसिल्स हैं, ठीक है। अब ये तीनों ही जगह जो हैं ये मध्य प्रदेश में आते हैं, ठीक है। हथनौरा फॉसिल्स कहाँ मिले हैं? मध्य प्रदेश में। भीमबेटका से आप फेमिलियर होंगे, रायसेन डिस्ट्रिक्ट आपको वैसे पता होगा, लेकिन हथनौरा के बारे में सुन तो रखा होता है लेकिन लोगों को याद नहीं होता है। तो हथनौरा फॉसिल्स हमारे कहाँ पर हैं? मध्य प्रदेश के अंदर। फिर ये देखिए पाटने करके जगह है, Paleolithic साइट है, कहाँ पर लोकेटेड है? ये महाराष्ट्र में लोकेटेड है, राइट। फिर हुंसगी जो है, हुंसगी वैली है, हम लोगों ने ऊपर भी वैलीज के बारे में देखा, बेलान वैली देखा हमने, उसी तरीके से हुंसगी वैली है, ये कर्नाटका में है आपकी, राइट। उसके बाद ये कालाडगी जो साइट है ये भी कर्नाटका में है, और कौन सी है? Paleolithic साइट है। फिर Jwalapuram is there, Attirampakkam is there, ठीक है। अतिरमपक्कम कहाँ पर है आपका? Tamil Nadu में। तो these are the various sites of Paleolithic period. Sandy Nala swamp, ठीक है, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये भी आपकी एक Paleolithic साइट है, ठीक है। तो इस तरीके से ये कुछ साइट्स हैं आपकी जिनके बारे में हमें आइडिया होना चाहिए, क्योंकि इस आज की डेट में जब क्वेश्चंस इस तरीके से आ रहे हैं कि इनमें से कितने सही हैं, only one correct, only two correct, तो वहाँ पर हम चांस नहीं ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें एग्जैक्ट आइडिया होना चाहिए कि कौन सी साइट्स कहाँ पर है। और ये आपकी इस तरीके से मैपिंग में लर्न करने से आपको कहीं ना कहीं एक लर्निंग जो है वो आपकी लंबे टाइम तक चलेगी। फिर आगे इसी में बढ़ते हैं। एक साइट वैसे ये है बेटा टोम्बा लेना, ये श्रीलंका की साइट है, not much important but still you can consider it. After that we will move on to seeing the sites, ठीक है। ये भीमबेटका साइट से बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है हमारी, जिसको 2003 में डिक्लेयर किया गया था। इसके सिवा इसके और भी फीचर्स हैं जो हम देख लेते हैं एक करके। पहला है यहाँ रॉक शेल्टर है, इसके बारे में आपको आइडिया होगा, जहाँ पे एंशियंट रॉक आर्ट हमको देखने को मिलती है और स्पैनिंग वेरियस पीरियड्स। ये पीरियड्स कौन से हैं, इसमें हर पीरियड की आपको पेंटिंग्स मिली हैं स्टार्टिंग फ्रॉम Paleolithic पीरियड, ठीक है। Paleolithic भी है, Mesolithic भी है, Neolithic भी है, Chalcolithic भी है। उसके बाद यहाँ पर भीमबेटका में 133 पिक्चर्स आर इन टोटल और 750 रॉक शेल्टर्स हैं, ठीक है। यानी कि जो गुफाएं हैं, जो एरियाज हैं वो 750 नंबर हैं और टोटल 133 पिक्चर्स मिली हैं। थीम इसका कैसा होता था, this could be another UPSC question, क्योंकि थीम वो पूछ सकते हैं, जनरल क्यूरियोसिटी भी है और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है हमारी है। इसमें हंटिंग के सीन देखने को मिलते हैं, डांसिंग मिलता है, म्यूजिक का सीन है, मतलब आ, कोई प्ले कर रहा है कुछ तो उसको ड्रॉ किया गया है, लीनियर लाइन से ड्रॉ किया जाता था, ठीक है। किसी को लीनियर में कुछ दिखाना है, जैसे इंसान को ही दिखाना है तो ऐसा करके उसको दिखाया जाएगा, ठीक है। तो ये लीनियर कहीं ना कहीं उसको यूज़ किया है इन लोगों ने। तो म्यूजिक हो गया, हॉर्स हो गया, एलिफेंट राइडर्स हो गए, एनिमल्स फाइट कर रहे हैं आपस में, ठीक है, हनी कलेक्शन की सीन है और डेकोरेशन ऑफ बॉडीज भी है। तो ये आपका जो थीम है ये इन्होंने यहाँ पर बताया है कि किस तरीके के थीम हमको भीमबेटका पेंटिंग्स में देखने को मिलते हैं। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट 2003 में डिक्लेयर किया गया। अब भीमबेटका का नाम, सबको नाम तो पता है, लेकिन किस चीज़ पर आया ये, तो महाभारत के अंदर जो कैरेक्टर थे ना भीम, उनके नाम पर ये नेमिंग की गई है भीमबेटका की, right. After that second site would be Attirampakkam, ठीक है, Tamil Nadu में लोकेटेड है आपकी। यहाँ पर एविडेंस मिला है एक्यूलियन टूल्स का। एक्यूलियन टूल्स कौन से होते हैं ये आप देख रहे हो जिस तरीके के, इनको एक्यूलियन टूल्स बोलते हैं। ये एक तरीके के स्टोन हैं, लेकिन ये स्टोन हैंड एक्सेस हैं, ठीक है। लोअर Paleolithic की पहचान इनसे होती है, ठीक है। और स्टोन हैंड एक्सेस वही हाथ पे, हाथ से चलाने वाले, जैसे हाथ से वार कर सको, एकदम पैना कोई हथियार स्टोन से बना हुआ, तो उसको ही एक्यूलियन टूल्स बोलते हैं। तो ये जो है आपका नाम कहाँ से आया है, तो फ्रांस से इसका नाम आया है, क्योंकि वहाँ पर सबसे जो अर्लीस्ट टूल्स थे इस कैटेगरी के वो मिले थे हमें, right. After that one more site is Didwana, जो कि राजस्थान में लोकेटेड है। ये यूपीएससी का प्रीवियस क्वेश्चन भी है, पिछले दो साल के अंदर ही इसको पूछा गया है। लेकिन पूछा कैसे गया था, उन्होंने दिदवाना लेक के बारे में पूछा था, ठीक है, जो कि कहाँ पर लोकेटेड है, तो राजस्थान में है। और यहाँ पर भी अगर हम दिदवाना एज ए साइट भी देख रहे हैं तो कल को किसी और फॉर्म में क्वेश्चन आता है तो उसके बाद भी आप उसको हैंडल कर पाओगे। अगेन दिदवाना को क्या बोला जाता है, it is referred as India's Olduvai Gorge. अब ओल्डुवई गॉर्ज की खासियत क्या है ये देखिए आप, तो ये पहली चीज़ तो तंजानिया में है और it is one of the most important paleo anthropological localities in the world, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे एविडेंस मिलते हैं Paleolithic पीरियड के, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट साइट मानी जाती है। और जब इंडिया में दिदवाना को ऐसा बोला जा रहा है तो इसका मतलब है Didwana is very important site for Paleolithic period. उसके बाद पाटने महाराष्ट्र में एक साइट है, सिंगी तालाब भी महाराष्ट्र में है आपका, हुंसगी कर्नाटका में है, सराई नाहर राय, इसके बारे में हम लोग अभी आगे पढ़ने वाले हैं क्योंकि ये और भी पीरियड्स को बिलोंग करती है, ये उत्तर प्रदेश में है लोकेटेड। और मसोल करके, मसोल जो है आपका ये पंजाब में है, ठीक है। These are the various Paleolithic sites that we have studied. पहला भीमबेटका, दूसरा जो है अतिरमपक्कम, तीसरा दिदवाना, चौथा जो है पाटने, पांचवा सिंगी तालाब, sixth is Hunsgi, seventh is Sarai Nahar Rai and eighth is Masol. तो ये जो साइट्स हैं आपकी, ये कल को क्वेश्चन के फॉर्म में किसी भी तरीके से आ सकती हैं। Sarai Nahar Rai remains very very important for different period, Singi Talao is very important, Didwana is very important, Bhimbetka remains very important, और यहाँ तो इसके बारे में और भी पॉइंट्स हैं, तो इससे आप लर्न करते चलिए। फिर जो हम ये टूल्स के बारे में बता रहे थे, तो ये देखिए रिफाइनमेंट इस ऑर्डर में बढ़ता जा रहा है, ठीक है। ये रिफाइनमेंट का ऑर्डर है कि शुरुआत में चूंकि उतना इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट नहीं था तो वो उनको समझ कम थी, तो उनसे जो आ, उस समय डेवलप हुए टूल्स वो इस तरीके से हैं जो कि बहुत शार्प नहीं दिख रहे हैं आपको। इनका रिफाइनमेंट जो है ये धीरे धीरे देखिए ये शार्प होता चला जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर आकर ये जूम इन पिक्चर, ये जूम इन पिक्चर है, लेकिन अगर इसको देखोगे तो ये डैगर की तरह आपको दिखेगा, देख रहे हैं आप इसको नुकीलापन इसका, तो ये डैगर जो है Neolithic पीरियड में हो गया है आकर। ये जनरली फ्लिंट से और ग्रेनाइट से बनाए जाते थे, ठीक है, ग्रेनाइट से बनाए जाते थे Neolithic पीरियड में, राइट। अब हम आगे चलते हैं, इसको और भी देखते हैं यहाँ पर। फिर अब second period is the Mesolithic period, जो होलोसीन पीरियड को बिलोंग करता है। इसका टाइम पीरियड क्या है, 8000 BC to 4000 BC। अब ये पहली चीज़ इंटरमीडिएट स्टेज है स्टोन एज कल्चर की, ठीक है। और इसको क्या बोला जाता है, late stone age, right, late stone age ये कहलाई जाती है। फर्स्ट एविडेंस जो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स का मिला था, ये आपके यूपीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो बागौर और आदमगढ़ से मिला था। इसके बारे में, ये साइज के बारे में देखिए, बागौर और आदमगढ़ के बारे में हम अभी देखेंगे आगे चल के, लेकिन ये जो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल है ये यूपीएससी का प्रोबेबल क्वेश्चन हो सकता है। इस तरीके के क्वेश्चंस वो पूछते आए हैं। पहले उन्होंने पूछा था कि क्या इंडस वैली के सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो हॉर्स के बारे में जानते थे कि नहीं जानते थे, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है यूपीएससी का। उसी तरीके से डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स ये कब चालू हुआ, ठीक है, ये पूछ सकते हैं आपसे, और उसमें ये भी दे सकते हैं कि क्या ये Paleolithic पीरियड में हुआ, Mesolithic में हुआ, Neolithic में हुआ या Chalcolithic में, ऐसा कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। तो पहला एविडेंस जो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स का मिला वो हमें Mesolithic पीरियड में मिला, और कहाँ से मिला, बागौर एंड आदमगढ़ से, ठीक है। आफ्टर दैट टूल्स इनके कैसे थे, टूल्स की अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो टूल्स ये माइक्रोलिथ टूल्स हुआ करते थे जो कि बनते थे सिलिका से, चालसेडोनी से एंड चर्ट से, ठीक है। ये माइक्रोलिथ जो है, ये हमने ऊपर जो देखा अभी वो माइक्रोलिथ्स हैं, ये सारे के सारे जो है आप देख रहे हो ये माइक्रोलिथ हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये Mesolithic टूल्स जो हैं इनको माइक्रोलिथ बोलते हैं, और ये बुरबनपुर वेस्ट बंगाल में मिले हैं, तिरुनेलवेली Tamil Nadu से मिले हुए हैं, ठीक है।
इसके बाद मैं देखूं तो यहाँ पर पॉटरी की बात करते हैं हम लोग, तो पॉटरी वॉज प्रेजेंट, यानी कि ये भी यूपीएससी का एक क्वेश्चन हो सकता है कि पॉटरी किस टाइम पर आई पहली बार। तो पॉटरी हमें देखने को मिल रही है लंगनाज साइट गुजरात में and Kaimur region of Mirzapur, ठीक है। Mesolithic पीरियड में पॉटरी प्रेजेंट थी। आफ्टर that plant cultivation जो है ये कब चालू हुआ, क्योंकि एग्रीकल्चर पे देखिए लगातार क्वेश्चन बनता है, तो एग्रीकल्चर तो हम जनरली एसोसिएट करते हैं जो प्रॉपर सेटल्ड लाइफ है, ठीक है, या बार्ले का कल्टीवेशन है तो वो हम Neolithic से आ, जोड़ते हैं, ठीक है। लेकिन अगर प्लांट कल्टीवेशन की मैं बात करूं यहाँ पर, तो प्लांट यानी पेड़ों को कब से कल्टीवेट किया जाना, कब से उगाना चालू किया गया, ठीक है, तो वो Mesolithic से। भाई प्लांट्स थे तो हमेशा से, लेकिन जब ह्यूमंस ने उनको उगाना चालू किया, be it in the form of nursery या पेड़ों को ही कल्टीवेट करने की बात करूं फॉरेस्ट के फॉर्म में, तो वो Mesolithic पीरियड से चालू हुआ है। रॉक आर्ट्स की बात करते हैं कि भाई इसकी रॉक यानी पत्थरों पे जो पेंटिंग होती थी, किसी तरीके की आर्ट बनती थी, तो वो कब इसका Mesolithic पीरियड की कहाँ कहाँ हुई है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये सोहागी घाट है, Bhimbetka caves are there, Jaora is there, Kathotia is there, Kharwar in Madhya Pradesh is there. तो ये देख रहे हैं आप, Sohagi Ghat, Bhimbetka caves, Jaora, Kathotia and Kharwar, these are located in Madhya Pradesh. Sundargarh and Sambalpur in Odisha. Ezhuthu Guha जो है केरला में पेंटिंग्स हैं, ठीक है। तो ये इजुथु गुहा की अगर मैं बात करूं तो अभी इससे क्या समझ में आ रहा है आपको, कल को इनमें से कोई भी तीन टर्म्स यूपीएससी दे सकता है और वो पूछ लेगा कि ये एग्जैक्टली किस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। वो आपको कठोतिया दे देगा, इजुथु गुहा दे देगा और आ, ये आ, सोहागी घाट दे सकता है, ठीक है। और कल को आपसे क्वेश्चन करेगा कि ये भाई पेंटिंग है किसी पीरियड की, Mesolithic पीरियड की या Paleolithic टूल्स यहाँ पे पाए जा रहे हैं, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। अगेन मैं यहाँ पर थीम की बात करूँ अगर तो mostly animals, but no snake is found in Mesolithic paintings. तो Mesolithic पेंटिंग में कोई भी स्नेक नहीं मिला है, ठीक है। और ये दिखाता है आपको अगेन यूपीएससी का सवाल यहाँ से फ्रेम हो सकता है। Reflects division of labour gender in those time. तो जो पेंटिंग है, पेंटिंग ये भी दिखाती है कि वहाँ पर डिवीजन ऑफ लेबर हुआ करता था जेंडर के बेसिस पे, यानी महिलाओं के काम अलग, पुरुषों के काम अलग, और वहाँ पे कोई स्नेक भी नहीं मिला है। तो इस तरीके से हम दिखा सकते हैं कि यू जो Mesolithic पीरियड की पेंटिंग्स थी वो क्या दर्शाती हैं, राइट। और ये यूपीएससी में इसमें क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं।
इसके बाद जो है हम लोग अभी देखते हैं इसके फर्दर Mesolithic साइट्स जो हैं वो कहाँ कहाँ पर हैं, ठीक है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट साइट जो है आपकी वो भीमबेटका साइट है, ठीक है। भीमबेटका साइट जो है उसमें हमें जो हमने अभी ऊपर भी देखा था कि Paleolithic की भी बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, तो यहाँ पर रॉक शेल्टर्स जो हैं 750 रॉक शेल्टर्स, उसमें एक्सटेंसिव रॉक आर्ट मिली है, ये आपने देख लिया था ऊपर। इसमें ये लोकेटेड कहाँ पर है, ये रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। और ये 45 किलोमीटर्स की दूरी पर है भोपाल से। आफ्टर that second site जिसके बारे में अभी हमने बात की, आदमगढ़, जहाँ पर एविडेंस मिला हुआ है एनिमल डोमेस्टिकेशन का, यहाँ पर पालतू जानवर पाले जाते थे। ये कहाँ पर लोकेटेड है, नर्मदापुरम मध्य प्रदेश में। थर्ड is Bagor, बागौर में एनिमल डोमेस्टिकेशन के भी एविडेंस मिले हैं जो कि भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है बागौर। और इसके बाद दूसरा इसका एविडेंस जो है यहाँ पर किस चीज़ का मिला है, माइक्रोलिथिक टूल्स एंड पॉटरी का, राइट। तो ये माइक्रोलिथिक टूल्स एंड पॉटरी और एनिमल डोमेस्टिकेशन एक जगह से मिलते हैं जो कि बागौर है। ये आपका यहाँ पर भी यूपीएससी का एक सवाल क्रिएट किया जा सकता है, ठीक है। Fourth example would be, fourth site could be Birbhanpur in West Bengal. यहाँ पर भी माइक्रोलिथिक टूल्स मिले हुए हैं, अर्ली ह्यूमन ऑक्यूपेशन का जो लोग काम किया करते थे उसके साक्ष्य मिले हुए हैं। ये वेस्ट बंगाल में लोकेटेड साइट है। After that few more Mesolithic sites would be Morhana Pahad UP में। After that Chopani Mando in UP. तो यूपी में कौन कौन सी दो साइट्स हैं, मुरहाना पहाड़ है और चोपानी मांडो है। फिर सेवेंथ साइट इज लंगनाज, बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, गुजरात में लोकेटेड है। Eighth would be Tilwara site in Rajasthan. Ninth is Hunsgi valley, Hunsgi valley Karnataka में लोकेटेड है। It has evidence of both lower and upper Paleolithic tool industries, यानी जो Paleolithic, लिथिक मतलब टूल इंडस्ट्रीज, ठीक है, तो ये लोअर और अपर दोनों Paleolithic भी मिलता है, प्लस Mesolithic साइट्स भी यहाँ पर लोकेटेड है। हुंसगी कहाँ पर है आपका, कर्नाटका में है। Tenth is another very very important site Sarai Nahar Rai. यहाँ पर एक्यूलियन टूल्स मिले जिनके बारे में मैंने आपको ब्रीफ किया, और बोन ऑर्नामेंट्स भी मिले। बोन ऑर्नामेंट्स मतलब जो हड्डियों की माला, जैसे आपने देखा होगा कई ट्राइबल्स को पहनते हुए, तो वो हड्डियों की माला जो बोन की मालाएं हैं वो बोन ऑर्नामेंट्स कहलाते हैं। तो वो कहाँ पर उसके एग्जांपल्स मिले हैं हमको, एविडेंस मिले सराय नाहर राय में, राइट। इसके साथ में there is a grave that has also been found with four human skeletons. एक ही आ, जो ग्रेव है उसके अंदर चार ह्यूमन स्केलेटन्स मिले हैं, ठीक है, कहाँ से, सराय नाहर राय से। Eleventh site is Mahadaha site, eleventh site is Mahadaha in Mesolithic, यहाँ पर भी बोन ऑर्नामेंट्स मिले हैं और ये भी यूपी में है। Twelfth site is Damdama, Damdama आपका कहाँ लोकेटेड है, ये भी उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है और यहाँ पर तीन ह्यूमन स्केलेटन्स मिले हैं, ठीक है। तो ह्यूमन स्केलेटन्स जनरली यूपी की साइट्स में देखने को मिले हैं, कहाँ पर, Mesolithic साइट्स में, ठीक है। Mesolithic की जो यूपी में साइट्स हैं, चाहे सराय नाहर राय हो, महादहा हो और दमदमा हो, तो यहाँ पर हमें बहुत सारे ह्यूमन स्केलेटन्स देखने को मिलते हैं ग्रेव के अंदर। After that we should move on to Neolithic period, ठीक है, ये होलोसीन पीरियड को बिलोंग करता है। होलोसीन केम आफ्टर प्लीस्टोसीन, हमने ऊपर इस पर चर्चा की थी, ठीक है। ये टेन थाउजेंड बीसी से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, टेन थाउजेंड बीसी टिल नाउ। अभी एंथ्रोपोजेनिक बोला जाता है, एंथ्रोपोसीन उसको बोलते हैं, यानी ह्यूमन लेड चेंजेस की वजह से जो पीरियड डेवलप हुआ है वो अभी राइट नाउ चल रहा है एंथ्रोपोसीन। तो अभी उसी को साइंटिस्ट मानते हैं कि अभी होमो होलोसीन के हम आगे बढ़ चुके हैं, ठीक है, एंथ्रोपोसीन की तरफ। लेकिन जो Neolithic है वो होलोसीन को बिलोंग करता था। इसके बारे में कुछ फीचर्स जान लेते हैं। पहला, ये न्यू स्टोन एज बोला जाता था।
फिर पहले ग्रेन्स जो है, यानी पहला सीरियल जो बनाया गया, उगाया गया, ठीक है, पहला कल्टीवेट किया गया, प्रोड्यूस किया गया, वो ग्रेन्स जो थे Neolithic पीरियड में थे, इसलिए उसको Neolithic रेवोल्यूशन बोला गया वी गॉर्डन शील्डे के द्वारा। वीजी शील्ड जो थे, वीजे शील्ड एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, एक स्कॉलर थे, और इन्होंने Neolithic को रेवोल्यूशन की उपाधि दे दी, क्योंकि पहली बार एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन चालू हुआ था मानव जाति के इतिहास में, ठीक है, इसलिए इसको Neolithic रेवोल्यूशन बोला गया। इसमें क्रॉप्स को कल्टीवेट किया जाता है, फ्रूट्स को उगाया गया, बहुत सारे फ्रूट जो आज हम खाते हैं तो वो Neolithic रेवोल्यूशन पीरियड की देन है। कॉर्न यानी भुट्टा इसके टाइम पर आया, जैसे कि रागी, और हॉर्स ग्राम जिसको कुलथी दाल बोलते हैं, दाल हम लोग खाते हैं ना, तो कुलथी दाल, हॉर्स ग्राम, वो भी Neolithic पीरियड में कल्टीवेट की जाती थी, ठीक है। This is from NCERT, तो याद रखिएगा कि क्वेश्चन आ सकता है। फिर उसके बाद इलाहाबाद में जो है वहाँ पे राइस कल्टीवेशन का हमको एविडेंस मिलता है सिक्स्थ मिलेनियम बीसी के अराउंड। फिर टूल्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि Neolithic पीरियड में टूल्स कैसे हुआ करते थे, तो पहली चीज़ पॉलिश्ड टूल्स है, दूसरा स्टोन टूल्स थे और सेल्ट्स को यूज़ करके बनाए जाते थे, ठीक है। ग्रेनाइट और फ्लिंट इस समय का की मटेरियल हुआ करता था, और सेल्ट जो था वो सेल्ट क्या था, it is a long thin pre historic stone और bronze tool similar to adze hoe और एक्स। ये एडजे हो एक्स के बारे में हम आगे जानेंगे। एक्स मतलब कुल्हाड़ी होता है, हो मतलब एक तरीके की खुरपी लेकिन लंबी वाली विद लॉन्ग शाफ्ट, ठीक है। इसकी फोटो मैंने आगे दे रखी है, वो आप देखिएगा। ये जो है आपका ये सेल्ट्स है, ठीक है, इसको सेल्ट स्टोन बोल रहे हैं यहाँ पे हम लोग। इसके बाद अगर मैं पॉटरी की बात करूँ यहाँ पर, तो पॉटरी शुरुआती दौर में, अगर शुरुआती दौर में बोलें तो हैंडमेड हुआ करती थी और बाद में पॉटर्स व्हील पे बनाई जाने लगी। तो Neolithic पीरियड में जो था हमें हैंडमेड पॉटरी भी देखने को मिलती है, पॉटर्स व्हील वाली पॉटरी भी देखने को मिलती है। घर कैसे हुआ था, घरों का पैटर्न कैसा था, तो वो आ, सर्कुलर हुआ करते थे, रेक्टेंगुलर हुआ करते थे Neolithic पीरियड में। तो हमने Neolithic पीरियड में कई सारी चीज़ें देखी। पहला न्यू स्टोन एज था, ग्रेन्स पहली बार प्रोड्यूस हुए थे Neolithic पीरियड में, इलाहाबाद साइड में राइस के कल्टीवेशन देखने को मिलता है। टूल्स जो थे उनके सेल्ट से बनाए जाते थे, फ्लिंट और ग्रेनाइट उसका की मटीरियल था। पॉटरी जो थी वो हैंडमेड हुआ करती थी और बाद में पॉटर्स व्हील से डिजाइन करने लगी। तो पॉटर्स व्हील का मतलब है कि Neolithic टाइम में व्हील की डिस्कवरी हो चुकी थी, ठीक है, ये आपको जानना चाहिए। फिर सर्कुलर और रेक्टेंगुलर घर बनाए जाते थे, या तो मिट्टी मड के घर हुआ करते थे, या रीड जो छप्पर होता है ना एक तरीके का, तो वो जो रीड होता है वो वाला मटीरियल उससे घर बनते थे। फिर इसकी पहली साइट की बात करते हैं मेहरगढ़। मेहरगढ़ एक बहुत इंपॉर्टेंट साइट है। इसमें क्या क्या एविडेंसेस मिले हुए हैं हमें, तो पहला एविडेंस जो है एग्रीकल्चरल सेटलमेंट, हमको इंडियन सब कॉन्टिनेंट का सबसे पहला जो मिलता है वो मेहरगढ़ में मिलता है। इसका दूसरा एविडेंस जो मिलता है यहाँ पर वो अर्ली कल्टीवेशन का मिलता है, राइस और वीट को कल्टीवेट करने का जो है वो मेहरगढ़ में हमको एविडेंस मिलता है। थर्ड is जो सेटल्ड लाइफ अगर हमने देखी है तो कहाँ, Neolithic पीरियड में देखी है सेटल्ड लाइफ या एग्रीकल्चरल सेटलमेंट, और Neolithic में भी कहाँ पर, मेहरगढ़ में देखने को हमें मिली है। फोर्थ is Mehrgarh में it is
Bread basket of Balochistan, Balochistan Pakistan, ठीक है। तो मेहरगढ़ हमारा कहाँ पर लोकेटेड है? प्रेजेंट डे पाकिस्तान में लोकेटेड है और इसको ब्रेड बास्केट भी बोला जाता है बलूचिस्तान का। Second site of Neolithic period is Koldihwa. Koldihwa जो है transition from Mesolithic to Neolithic को इंडिकेट करता है, ठीक है। Mesolithic से Neolithic की तरफ हम गए हैं तो कोलदीवा साइट पे उसके एविडेंसेस मिलते हैं हमें। Second point under Koldihwa would be कि राइस कल्टीवेशन का भी एविडेंस यहाँ पे मिलता है। तो Neolithic की बहुत सारी साइट्स पे हमें राइस को देखने को मिलता है, जैसे कि इलाहाबाद में देखने को मिला, कोलदीवा में देखने को मिल रहा है, यहाँ पर मेहरगढ़ में देखने को मिल रहा है। And the third thing about Koldihwa site of Neolithic period is कि यहाँ पे Neolithic पीरियड, Chalcolithic पीरियड और आयरन एज पीरियड, इन तीनों के सेटलमेंट्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये जो सेटलमेंट्स हैं ये कोलदीवा पीरियड में हमको तीनों पीरियड से देखने को मिलते हैं, Neolithic, Chalcolithic and iron age. तो इसलिए कोलदीवा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इसके साथ ही हम और भी साइट्स की तरफ अभी बढ़ते हैं आगे। तो this is third site that is Sanganakallu. यहाँ पे ऐश माउंट्स हमको देखने को मिले हैं। फोर्थ इज बुर्जोहम, यहाँ पर domestic dogs were buried with their masters. तो ऐसी ग्रेव्स मिली हैं जिसमें जो पालतू कुत्ते हैं, देखो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, ठीक है, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल ये हमें देखने को कहाँ पर मिला था, हमने अभी ऊपर आपसे जिक्र किया, तो ये आपका था आदमगढ़ में, आदमगढ़ एंड बागौर। तो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल तो Mesolithic पीरियड में स्टार्ट हो गया था, लेकिन उसको ग्रेव में अगर हमने देखें कि डोमेस्टिक डॉग्स जो अपने मास्टर्स के साथ बरीड मिले हैं तो वो बुर्जोहम में मिले हैं, ठीक है। यहाँ पर पिट ड्वेलिंग्स भी देखने को मिली है। बुर्जोहम आपका जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है, ठीक है। पिट ड्वेलिंग्स यानी कि गड्ढा खोद के, ज़मीन में गड्ढा खोद के उसमें रहना, ठीक है। तो पिट ड्वेलिंग्स है, इसके भी प्रूफ कहाँ पे मिले हैं, बुर्जोहम में मिले हैं। Fifth is your Gufkral. Gufkral जो है यहाँ पे ग्रेवयार्ड्स मिली हैं located within the household, यानी कि घर के अंदर ही जो दफनाया जाता था। तो वैसे प्रैक्टिसेस जो थे वो एक तो Neolithic पीरियड में थे, यस थे। कहाँ पर प्रूफ मिला है, गुफकराल में प्रूफ मिला है, another important site. Sixth is your Chirand, it is associated with northern black polished ware culture. Northern black polished ware का मतलब हो गया पॉटरी, ठीक है। तो पॉटरी जो है वहाँ पे नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड हुआ करती थी, कहाँ पर, चिरांड में, Neolithic पीरियड में। इसमें राइस कल्टीवेशन के भी आपको साक्ष्य मिलते हैं, एविडेंस मिलते हैं। Seventh site would be our Chopani Mando, यहाँ पर भी पॉटरी के एविडेंसेस मिले हैं। Eighth site would be Hallur, ये Neolithic Chalcolithic ट्रांजिशन दर्शाता है। यहाँ पर भी एग्रीकल्चर और मिलेट का कल्टीवेशन देखने को मिलता है, तो हल्लूर में मिलेट का कल्टीवेशन हम देख पा रहे हैं। Ninth is the Maski, this is another important site in South India and it is of Neolithic period, ठीक है, Neolithic और साउथ इंडिया में लोकेटेड है। Tenth is the Brahmagiri and Piklihal, यहाँ पर कैटल हर्डिंग
ये हमको देखने को मिलता है, यानी कि डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल मैंने देखिए यहाँ पर बात की हुई है। उसके बाद जो है कैटल हर्डिंग, मतलब उनको चरवाया भी तो जाता था ना, तो उसकी जो प्रैक्टिस है हमें वो ब्रह्मगिरी एंड पिकलीहाल में देखने को मिल रही है। And the last site for Neolithic period would be Tokwa. Tokwa Neolithic site है, एविडेंस यहाँ पे पॉटरी के भी मिलते हैं, अर्ली एग्रीकल्चर के भी मिलते हैं, राइट। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं एक बार फिर से इन साइट्स को। Neolithic पीरियड में पहली कौन सी है? Mehrgarh, Koldihwa, then there is this Sangana Kallu, Burzahom, Gufkral, Chirand, Chopani Mando, Hallur, Maski, Brahmagiri and Piklihal, Tokwa. These are the various important sites of the Neolithic period. After that अगर हम Chalcolithic की बात करते हैं तो इसका टाइम पीरियड भी आप देखिए 3000 BC to 500 BC। तो ये Chalcolithic एज की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर। Emergence of the use of metal, तो इसका पहला फीचर क्या है, यहाँ पर कॉपर का यूज होना स्टार्ट हो गया था, but instances of bronze usage is also there. तो यहाँ पर जो है ब्रॉन्ज का यूज भी पाया गया है, कॉपर का तो यूज होता ही था। ये this is the key material जिसके वजह से इसको बोला गया Chalcolithic. Chalcolithic मतलब copper stone age, copper stone age. और कॉपर में स्टोन का भी यूज होता था, बहुत रेयर होता था, लेकिन स्टोन टूल्स भी देखने को मिलते थे, इसलिए इसको कंप्लीटली Neolithic नहीं बल्कि ई Neolithic बोला गया। ई Neolithic क्यों? क्योंकि यहाँ पर कॉपर का तो यूज हो रहा है, मेटल का यूज हो रहा है, लेकिन Neolithic in the sense of stone usage, stone का यूसेज अभी खत्म नहीं हुआ, इसलिए ई Neolithic भी एक और नाम है Chalcolithic पीरियड का, ठीक है। एनिमल्स कौन से डोमेस्टिकेटेड थे यहाँ पर, तो बहुत सारे थे। अगर आप पाओगे तो ये देख पाओगे यहाँ पर कि एनिमल्स जो थे वो काउज, पिग्स, गोट्स, शीप्स, ये सारे के सारे जो हैं डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स थे। इसके साथ में they also knew about camel, यानी ऊंट के बारे में भी वो जानते थे, लेकिन वो जिसके बारे में नहीं जानते थे, यानी कि जिसका अभी तक प्रूफ नहीं मिला है, वो है हॉर्स। यानी कि Chalcolithic वाले लोग जो हॉर्स के बारे में जानते थे या नहीं जानते थे, तो NCERT में ये लिखा हुआ है कि ये अभी तक इसका कोई प्रूफ नहीं मिला है कि whether they were knowing about it और नॉट. तो in all probability they did not know about horse. That is one point that you can use. Chalcolithic period domesticated animals were used for slaughtering and not dairy. This is another very important point, ठीक है, कि Chalcolithic पीरियड में जो एनिमल्स थे उनको किस लिए यूज़ किया जाता था, तो वो प्राइमरली मीट के कंजम्पशन में यूज़ होते थे, ठीक है, मीट बनाने के लिए यूज़ होते थे। उनका डेयरी का प्रोडक्ट कोई, यानी उनकी मिल्किंग नहीं हुआ करती थी, ठीक है, दूध उनसे नहीं लिया जाता था। तो this is one important fact. और Chalcolithic एज के लोग जो हैं अपना खाना पका के खाते थे। फिर वो झूम कल्टीवेशन भी प्रैक्टिस किया करते थे, स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन जिसको और दूसरा नाम है। इसके बाद जो है they did not use plough और हो, यानी कि वो वीट, राइस, बाजरा, मसूर ये तो उगाते थे, लेकिन किसी भी तरीके से खेती में वो किसी भी हथियार का, टूल का ऐसे यूज़ नहीं करते थे जैसे आज हम करते हैं। दिस इज हो, ये आप देख रहे हैं, ये आपका हो है। ये आप देखते होंगे कि किसी खुदाई में यूज़ किया जाता है तो इसको ही हो बोलते हैं। तो आज की डेट में जो है हम इसको यूज़ करते हैं, तो ये एक कॉन्टिन्यूस पीरियड भी दिखाता है कि पुराने टाइम से अभी तक किस तरीके से चीज़ें चलती चली आ रही, लेकिन ये Chalcolithic पीरियड में यूज़ नहीं होता था।
पॉटरी की अब बात करते हैं Chalcolithic में, तो ब्लैक एंड रेड वेयर होती थी। और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर क्या है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है यहाँ पर कि only men used potter's wheel and not female potters, showcasing division in society. तो सोसाइटी में डिवीजन Chalcolithic पीरियड में कैसे देखने को मिलता था कि उस समय जब पॉटर व्हील यूज़ किया जाता था तो खाली आदमी किया करते थे, औरतें यूज़ नहीं करती थी। इस तरीके से एक डिवीजन देखने को मिलता है सोसाइटी में वहाँ की। फिर they did not know about burnt bricks, ये अनदर पॉइंट है जो कि पेपर में आ सकता है कि Chalcolithic पीरियड के लोग जो थे वो बर्न्ट ब्रिक्स यूज़ नहीं करते थे, जबकि मड ब्रिक में रहते थे, ठीक है। Made thatched houses, they did not know about writing, writing के बारे में भी उनको आइडिया नहीं था, लिखा पढ़ी कैसे होती है नहीं पता था। रिलीजियस टिल्ट की अगर मैं बात करूं Chalcolithic पीरियड में तो they used small clay images of mother goddess earth, ठीक है, मदर अर्थ गॉडेस। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ रिलीजियस टिल्ट की इनकी, तो वहाँ पे भी थोड़ी सी क्लियर होगी कि small clay images of mother earth goddess की मिली हैं और बुल भी यूज होता था वहाँ पे, which symbolize some kind of religious cult, but it is not clearly known कि एग्जैक्टली वो पूजा मतलब रिचुअल वाली करते थे कि नहीं करते थे, लेकिन ये सिंबल के फॉर्म में मिले हैं यहाँ पे। They were expert copper smiths, copper smiths भाई बिल्कुल अब कॉपर मिला है पूरे में, तो कॉपर से बनाने में आ, किसी भी तरीके का ऑर्नामेंट हो गया, हथियार हो गया, तो बहुत माहिर लोग थे। They also knew about spinning and weaving, यानी कपड़े बुनना जानते थे, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि उनको Chalcolithic पीरियड के लोगों को बुनना आता था, ठीक है। फिर beginning of social inequalities on the basis of housing pattern, housing pattern यानी कि सेंटर में जो है जो मुखिया होता था उसका घर एक रेक्टेंगल्स हो गया, बाकी लोग कहीं साइड में ऐसा छोटा छोटा घर बना के रह रहे हैं, तो इसलिए हाउसिंग पैटर्न के बेसिस पे सोशल इनइक्वालिटीज चालू हो गई थी Chalcolithic पीरियड में। तो ये सारे पॉइंट जो हैं आपके स्टेटमेंट्स, ये आपके कल को पेपर में आ सकते हैं, ठीक है, आप इसको अच्छे से देखिए। Chalcolithic साइट्स की अभी बात करते हैं हम लोग, फिर अर्लीस्ट सेटलमेंट की यहाँ पे बात करते हैं। तो पहला सेटलमेंट जो है यहाँ पे अर्लीस्ट सेटलमेंट जो Chalcolithic पीरियड के थे कौन कौन से हैं, पहला साउथ ईस्ट राजस्थान में देखने को मिलता है। आहार बानस कल्चर एक होता है जो कि मेवाड़ रीजन में साउथ ईस्ट राजस्थान में है, तो उसी आहार को यहाँ पे लिखा है Ahar as a site, Gilund as a site, ठीक है कि तो गिलंड एंड आहार जो है ये ड्राई जोन्स में पाया जाता है बानस वैली में। तो बानस वैली ओवरऑल हो सकता है इस कॉन्टेक्स्ट में ना आए, लेकिन ज्योग्राफी के किसी कॉन्टेक्स्ट में इस बार तुमसे पूछ लें, तो इसलिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। फिर इसके बाद जो है अर्लियर सेटलमेंट की हम बात कर रहे थे साउथ ईस्ट राजस्थान में, तो Ahar and Gilund lying in dry zones of Banas valley. यहाँ पर स्टोन एक्सेस देखने को मिल रहे हैं, ब्लेड्स जो स्टोन एक्सेस एंड ब्लेड्स जो हैं वो एब्सेंट हैं यहाँ पर, ठीक है। अगर मैं बात करूँ तो स्टोन एक्सेस एंड ब्लेड्स जो हैं एब्सेंट हैं, whereas copper axes are present, ठीक है। तो यानी कि राजस्थान वाले में जो आहार और बानस कल्चर है आपका, यहाँ पर हम पढ़ेंगे भी आगे चल के, तो आहार, ये आहार बानस कल्चर है, तो यहाँ पर जो है ये एब्सेंट हो रखी है स्टोन एक्सेस, यानी कि पत्थर की जो, जैसे हमने Paleolithic पीरियड में स्टोन एक्सेस को देखा तो वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलती हैं Chalcolithic पीरियड में, ठीक है। उसके बाद Chalcolithic साइट्स में और जो है वेस्टर्न मध्य प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है और ईस्टर्न इंडिया में। मध्य प्रदेश में कौन सी है? तो मालवा कल्चर है, कयाथा कल्चर है, ईरान कल्चर है। ये आपका वेस्टर्न मध्य प्रदेश में सेकेंड आपकी साइट है। थर्ड इज महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र में आपका जोरवे कल्चर है, नेवासा कल्चर है। नेवासन इंडस्ट्री हमने देखा था, Paleolithic इंडस्ट्री को बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर एक और साइट जो Chalcolithic तक चल रही है वो नेवासा अगेन है। फिर दाइमाबाद है, चंदोली है, सोनगांव है, इनाम गांव है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप पाओगे कि बहुत सारी साइट्स हमने यहीं पे मेंशन कर दी हैं। इनके फीचर्स नीचे देखेंगे, लेकिन साइज के फॉर्म में जोरवे है, नवासा, दाइमाबाद, चंदोली, सोनगांव, इनामगांव महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में मालवा, कयाथा, ईरान कल्चर्स हैं, राजस्थान में आपके आहार कल्चर है और गिलुंड कल्चर है, ठीक है। उसके बाद हम साइट्स को एक एक करके देखते हैं। राखी गढ़ी साइट, ठीक है, one of the largest Harappan sites showing signs of Chalcolithic occupation as well. तो राखी गढ़ी में Chalcolithic के भी साक्ष्य मिले हैं, एविडेंस मिले हैं, और हड़प्पन साइट थी ही थी। ये हम लोग हड़प्पन वाला नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। फिर इनाम गांव की बात करते हैं तो इनाम गांव जो है यहाँ पर भी Chalcolithic and early historic periods के एविडेंस मिलते हैं विद वेल प्लान्ड स्ट्रक्चर्स, ठीक है। तो वहाँ पे जो स्ट्रक्चर्स हैं वो इनाम गाँव में, इनाम गाँव कहाँ पर है आपका? महाराष्ट्र में, ठीक है। यहाँ पर भी हमको Chalcolithic के बहुत सारे आ, वो मिले हुए हैं, एविडेंसेस मिले हैं। फिर आहार बानस कल्चर को हम देखते हैं थोड़ा सा। ये आहार नदी कहाँ पे है? राजस्थान में है। तो आहार नदी पे कल को क्वेश्चन आ जाए तो भी आप कर लोगे, ज्योग्राफी का क्वेश्चन बन के आ सकता है, लेकिन history से लर्निंग आपकी बनी रहेगी। ये मेवाड़ रीजन में, साउथ ईस्ट राजस्थान में। फिर black and red ware pottery यहाँ पर देखने को मिलती है, कॉपर के ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं। They had trade links with Harappan people, ठीक है। तो आहार बानस जो कल्चर था वहाँ के लोगों का ट्रेड लिंक था हड़प्पन से, ये भी एक यूपीएससी में सवाल आ सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद आहार बानस कल्चर जो था ये 3000 बीसी से 1500 बीसी तक था। इसमें भी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, गिलंड हमने ऊपर देखा, आहार देखा, Ojiyana site is there, Balathal site is there, Pachamta site is there, ठीक है, जो कि पाचमता 2015 में 2015 में ही एक्सकेवेट की गई है। तो this is about Ahar Banas culture. Naudatoli आपका मध्य प्रदेश में है, it is associated with Malwa culture, ठीक है। It shows signs of evidence of agricultural practices in Chalcolithic period. इसके बाद आगे की साइट्स को देखते हैं तो Balathal site is there associated with Ahar Banas culture again, revealing signs of early agriculture. Prabhas Patan, Prabhas Patan कहाँ पर है? ये एंशिएंट पोर्ट टाउन है जो कि एसोसिएटेड था हड़प्पन से और पोस्ट हड़प्पन पीरियड से, और Chalcolithic साइट भी है ये, ठीक है। दाइमाबाद हमने देखा, it is a both Harappan and Chalcolithic culture site, ठीक है, दाइमाबाद। फिर भागी मारी, ये भी एक Chalcolithic साइट है आपकी, और यहाँ पे बुरियल प्रैक्टिसेस भी देखने को मिलती हैं। फिर कयाथा कल्चर, ठीक है, कयाथा कल्चर भी Chalcolithic साइट है, ठीक है। तो अगर हम साइट्स की बात करते हैं यहाँ पर तो एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं। अर्लियर सेटलमेंट में हमने देखना आहार और गिलुंड का देखा, फिर वेस्टर्न एमपी में मालवा, कयाथा, ईरान को देखा। फिर महाराष्ट्र के अंदर हम देख रहे हैं तो जोरवे, नेवासा, दाइमाबाद, चंदोली, सोनगांव, इनामगांव, ये सब कौन सी हैं? Chalcolithic साइट्स हैं जहाँ पर कॉपर यूज होता था। ईस्टर्न इंडिया में भी जो है एक दो साइट्स मिली हैं और वो कहीं ना कहीं इलाहाबाद के इर्द गिर्द मिली हैं, ठीक है। उसके बाद राखी गढ़ी एक साइट है, एक ये हो गया, दूसरा राखीगढ़ी, थर्ड इज इनामगांव जो कि ऊपर मैंने नाम लिख दिया, लेकिन फिर से एक ऑर्डर में चलते हैं। Ahar Banas site is there, fifth is Nauda Toli and sixth site is Balathal, Balathal जो है Chalcolithic साइट है। Seventh is Prabhas Patan Chalcolithic site है। Eighth is Daimabad Chalcolithic site है। भागीमरी Chalcolithic साइट है। कयाथा Chalcolithic साइट है। तो इन साइट्स के बारे में कभी को क्वेश्चन आ जाए तो भी आपको क्लियर रहेगा। यहाँ पर ये मैप है, NCERT से लिया गया है, RS शर्मा किताब से। इसमें बहुत सारी चीज़ें तो उस तरीके से नहीं दी हैं, लेकिन शॉर्ट फॉर्म में सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। जैसे कि ये नंबरिंग इधर कर रही गई है और इसकी साइज यहाँ पर लोकेटेड दिखाई गई है, जो कि क्लियरली इस मैप में तो नहीं है, लेकिन ओवरऑल चूंकि आपको लोकेशन पता है तो आपको क्लियर रहेगा। अब following Chalcolithic sites are shown shown region wise, ठीक है। इंडस सिस्टम की बात करें तो मोहनजोडारो, हड़प्पा, रोपार, सूरतगढ़, हनुमानगढ़, चानूडारो, झूकर, अमरी, झांगर। अब भाई ये Chalcolithic साइट इस रीजन में भी देखने को मिलता है, तो कल को अगर क्वेश्चन आ जाए और इंडस वैली सिविलाइजेशन का नाम ना हो, इंडस वैली सिविलाइजेशन का नाम स्टेटमेंट में ना दिया जाए लेकिन Chalcolithic का दिया जाए, तो ये देखिए यहाँ पर कुछ साइट्स ऐसी जो प्रोमिनेंट इंडस सिस्टम की Chalcolithic साइट्स हैं वो आपकी Chalcolithic पीरियड को बिलोंग करती है। जो इंडस वैली साइट्स हैं वो Chalcolithic साइट्स भी हैं कई सारी, ठीक है। तो पहला इंडस सिस्टम का हो गया, दूसरे गंगे सिस्टम में कौशाम्बी जो कि इलाहाबाद के पास में, दूसरा एक और आलमगीर शहर जो है वो आपका यूपी में है, ठीक है। उसके बाद ब्रह्मपुत्रा सिस्टम में भी देखने को मिली है Chalcolithic साइट्स, महानदी सिस्टम में भी देखने को मिली है, चंबल सिस्टम में भी देखने को मिली है। लेकिन चंबल में बहुत सारी साइट्स हैं जो कि हमें Chalcolithic साइट्स देखने को मिली हैं और यही हम ऊपर देख भी रहे थे, ठीक है। आ, जो मध्य प्रदेश में हमें आ, देखने को मिली थी, तो वो जो Kayatha culture, Iran culture, Malwa culture हम देख रहे थे, तो वो कहीं ना कहीं यही है चंबल सिस्टम वाला कल्चर, ठीक है। तो यहाँ पे सेवा है, नगदा है, परमार खेरी है, टुंगनी, मेटवा, टकरावड़ा, भुलसुरी, माउरी, घटा बिलोड, बेटवा, बिलावली एंड अस्था, ये सारी की सारी साइट्स जो हैं आपकी ये मध्य प्रदेश में Chalcolithic साइट्स हैं। फिर राजपुताना सौराष्ट्र में भी साइट्स देखने को मिलती हैं, रंगपुर, आहार, प्रशास पाटन, लखा बवाल, लोथल, पिथा दीवा, रोजड़ी एंड अडकोट, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो है ये भी राजपुताना सौराष्ट्र रीजन यानी राजपुताना राजस्थान, सौराष्ट्र, गुजरात यहाँ पर देखने को मिलती हैं। फिर नर्मदा में Chalcolithic साइट्स कौन सी हैं? नर्मदा सिस्टम में नवदातोली, तो यहाँ पे नर्मदा से आप ये भी जोड़ सकते हो भाई रिवर सिस्टम है ये सारे के सारे। तो कल को अगर ज्योग्राफी का कोई क्वेश्चन आ जाता है तो ये रिवर सिस्टम से जोड़ के इन शहरों के बारे में आप आइडिया लेके क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, एंड दे डू कम, तो प्लीज पे अटेंशन here, ठीक है। नवदातोली जो है आपका नर्मदा सिस्टम को बिलोंग करता है, जो कि साइट है, Chalcolithic साइट है। फिर महेश्वर इज देयर, Bhagatrav is there, Tilod is there, Mahgam is there, Hasanpur is there. फिर उसके बाद तापी सिस्टम को कौन बिलोंग करता है? प्रकाश साइड, बहल साइड। और फिर आगे हम चलते हैं यहाँ पर गोदावरी प्रवरा सिस्टम, जोरवे, नासिक, कोपारगांव, नेवासा, दाइमाबाद, ठीक है। ये बहुत सारी साइट्स हैं, आप सोच रहे हो कि इतने सारे नाम कैसे याद होंगे। देखिए एक दो बार आप देखते हो ना चीज़ों को तो आपकी मेमोरी में बस जाता है, तो बस देखते रहना है, धीरे धीरे आपकी विजुअल पिक्टोग्राफिक मेमोरी जो है वो पकड़ लेती है और आपको वहाँ पर एमसीक्यू सॉल्व करने में मदद कर देगा, ठीक है। कहीं ना कहीं आपके सबकॉन्शियस जो है वो आपको रिकॉल करने में मदद करेगा। तो बेटर वुड बी कि हम बस बढ़ते रहें, जो होगा लर्निंग धीरे धीरे बन ही जाएगी, ठीक है। उसके बाद भीमा सिस्टम की बात करता हूँ, यहाँ पर कोरेगांव है, Chandoli is there, Umbraj is there, Chanegaon is there, Anachi is there, Hungani is there and Nagarhalli is there. ये भीमा सिस्टम आप देख रहे हो, ये साउथ इंडिया में है पूरा का पूरा सिस्टम, यानी कि भीमा नदी जो है साउथ में बहती है और उसी के आसपास के ये सारे के सारे सिस्टम हैं आपके, ठीक है। जनरली ये रीजन आपका कर्नाटका के आसपास वाला रीजन है। फिर कर्नाटका में प्रॉपर कर्नाटका की बात करूँ तो ब्रह्मगिरा, पिकली, ब्रह्मगिरी, पिकलीहाल एंड मास्की, ये साइट्स आपकी कर्नाटका की साइट्स हो गई और ये Chalcolithic साइट्स हैं। तो यहाँ पर हमने Chalcolithic सिस्टम पूरा का पूरा देख लिया, ठीक है। ये देख रही है आप भीमा जा रही है और यही रिवर तुंगभद्रा जा रही है, ये रिवर कृष्णा है, गोदावरी रिवर है और इस तरीके से यहाँ पे ही बहुत सारी साइट्स लोकेटेड है आपकी। ये देखिए कावेरी नदी है। इस तरीके से हमने Chalcolithic साइट्स को भी यहाँ पर देख लिया। फिर एक दो पॉइंट्स देख लेते हैं यहाँ पर। Barley was the first grain cultivated by human beings in western Asian countries during 8000 BC। तो बार्ले पहला ऐसा सीरियल था जिसको कल्टीवेट किया गया। दूसरा, earliest evidence of man in India कहाँ पर मिला है? नर्मदा वैली में, ठीक है। ये दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके प्रीलिम्स के लिए। तीसरा, मेगालिथ क्या होते हैं? मेगालिथ आपकी बरियल साइट्स हैं, ठीक है, जहां दफनाया जाता है तो उनको मेगालिथ पुराने ज़माने में बोला जाता था, ठीक है। अब इसके टाइप्स भी होते हैं, ठीक है। ये जो टाइप्स आप देखोगे तो ये आप देखिए कि कितने तरीके के, डोलमेन एक मेगालिथ है, बरियल टाइप है, स्टोन अलाइनमेंट दूसरा, स्टोन सर्कल जिसको क्रॉमलेच बोलते हैं वो तीसरा एक बरियल साइट है, ठीक है, burial way way of burial है, मेगालिथ्स है। चैम्बर टॉम्ब चौथा है, पांचवा पिट सर्कल्स। तो कल को अगर ये क्वेश्चन आ जाता है ना, मतलब ये तीन टर्म्स भी ये लोग दे देते हैं अगर, तो भी आपको क्लियर होना चाहिए। ये dolmens, stone alignment, stone circle जिसको क्रॉमलेच बोलते हैं, fourth is chamber tomb and fifth is pit circles. तो इनको आप ये जो है ये टर्म इनमें से कोई भी दे दिया उन्होंने, डॉलमेन दे दिया, क्रॉमलेच दे दिया आपको और पिट सर्कल्स दे दिया या चैम्बर टॉम दे दिया, तो आपको पता होना चाहिए ये सब बरियल साइट से, ये सब मेगालिथ हैं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर इसको हम फिनिश करते हैं और उम्मीद है कि आप Pre-History, Pre-History के बारे में जो भी प्रीलिम्स के सवाल हैं वो आप इससे काफ़ी हद तक सॉल्व कर लोगे, चाहे स्टेटमेंट बेस्ड हो और चाहे फैक्चुअल क्वेश्चंस हो, राइट। ऐसे ही धीरे धीरे करके हम एक एक करके सारे चैप्टर्स को फिनिश करते जाएंगे। और ये Telegram आईडी है, इसको आप यूज़ करिए और इस पर आप ज्वाइन भी कर सकते हैं फर्दर अपडेट्स के लिए। और लेक्चर्स लगातार आते रहेंगे, that I promise to you, so that your learning continues, ठीक है। आप थ्रू आउट लर्न करते रहें और आपका जो NCERT का बर्डन है, History NCERT का जो बर्डन है इतना बड़ा कि भाई बहुत सारी NCERTs पढ़नी चल, आ, पढ़नी पड़ती हैं, तो दैट कैन बी रिड्यूस्ड, ठीक है। NCERT का बर्डन रिड्यूस किया जा सके और आप वहीं पे ही फोकस कर सकें। इसी के साथ जय हिंद, जल्दी ही मिलूंगा नेक्स्ट लेक्चर के साथ आपको, ठीक है। चलिए टेक केयर और स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए लगातार।